अरे भाई एपल कैसे दिये तुने सर आपको यह एपल मिलेंगे पुरे 200 डॉलर के अब भाई क्या बात कर रहा है 200 डॉलर के एपल अरे हाँ सर आपको पता है होगा कि अभी लॉस सेंटोस के अंदर बड़ी महंगा ही चल रही है पर भाई एपल तुड़ी इतने महंगे होगे कली तो भाई में लेके गया ता भाई कुछ 50 डॉलर के लेके गया ता मैं अरे सर आपको क्या ही पता है एक रात में पूरा पूरा भाव बढ़ जाता है अपल का अब भाई तु मुझे पागल बना रहा है भाई तू तो मुझे नई सर मैं क्यों आपको ठगूंगा आप या भाई मुझे भी नहीं खरीदना अरे सर वैसे आज देट का है अब जा भाई मैं नहीं बता रहा आज क्या डेट अरे सर बता दो नहीं थोड़ा इसाब लगाना है मुझे अच्छा ठीक है बता देता हूँ भाई आज है 4 October आज ठीक है सर एक सेकेंड भाई आज तो 4 October यार म रुको भाई मैंने अपने नोट में लिखकर रखा था कि भाई सब क्या था आज रुको देखने तो भाई मुझे अब यार यह क्या आज तो भाई सब बढ़िया दीन है यार यह दिन में भूल के से सकता हूँ गाईजर आज लॉस सेंटर सकेंदर आज वन डॉलर डे यार दो imposs ऑर यार वण प्र一定要 ant लोस थो सच्व बता है न आरे हाँ चलाबी वडियास एक डॉलर में यह एपल करदे अरे सर यहार मैं आसा न हाटे में चला जाओं गा यार मैं रास्ते पर सोता हूं मेरे बीभी बच्चे भूखे मर जाएंगे सर अब भाई तू तो यार इमोशनल ट्रामा कर रहा है आरे सर प्लीज ऐसा मत करो यार अब नई भाई मुझे चाहिए सर यार मैं तो आपके पैर पढ़ता हूं यार प्लीज मुझे मत रूलाओ यार मुझे बहुत जाता रोना रहा है अब भाई यह तो रोने पे आ गया अब चोड़ भाई मुझे नहीं चाहिए तिरे फ्रूट्स और यार गाईस यह दिन मैं भूल के से सकता हूं वाई सब लॉस सेंटोस के अंदर वन डॉलर डे यार आरे सर मेरी साइकल अब जा भाई तेरी साइकल लें दूंगा मैं वाई सब उपर से फ्रूट्स नहीं दिया और यार आप साइकल मांग रहे हैं एक काम करता है इस परणाट से अपने घर पे चलते एंडर घर पे जाकर सिंचान और चौप से पूछता हो कि वाई साब आज का दिन मुझे तो लगता है आज का यह दिन वाई सब किसी को भी नहीं पता होगा जैसे मैं भूल गया ता यार कि आज कौन सा दिन है वैसे यार लोस सेंटर्स के बहुत सारे लोग भूल गयों गया एक काम करते हैं चलो पहले तो सिंचन चौप से जाकर पूछ लेते यार उन करते हैं पहले सिंचन और चौप से पूछ लेते हैं भाई सिंचन चौप घर पर हो अरे हाई यार फैंगी भी हम दोनों तो घर पर यह अरे भाई सिंचन चौप तुम्हें पता आज कौन सा दिन है अभाई तोड़ा और पूछने के लिए ट्राय करता हूं क्या पता यह लो लॉसेंटर्स के गवर्मेंट की थी पूरे एक महने पहले यार मुझे तो कुछ भी याद निया रहा है और भाई चौप तुझे कुछ याद आ रहा है आज किसी बर्गर के ऊपर आफर रहा अरे क्या भाई तुम दोनों को तैर कुछ भी याद नहीं है यार फैंगी पे त सब लॉसेंटर्स के बहुत सारे लोगों को पता होगा तो भाई सब अरे यार कौन सी बात यार यहीं बाइवाई वन डॉलर की बात यार किसी को भी नहीं पता होगी यार क्यों लगता तुझे अर्यार आपने तो आपने चौप भी तो भूल गे थे इस बात को अब हाँ मिले तो भाई साब बड़ी वेजती हो जाएगा हमारी अब रुग जा भाई आभी चेक करता हूँ अच्छा वाई यह चौप के बच्चे ने मुझे बता दिया यह रही मेरी बैंक और यह देखो भाई यह क्या मैंने क्या का आता तेरे पास बस डॉस डॉलर है अब भाई ऐसे कैसे हो सकता है यार फेंगी वे तो क्या करेंगी अब चोड़ो भाई डॉलर में बहुत सारी चीज़ें आजाएंगी यहार चलना भाई सिंचान तो मेरे साथ जाते जाते सोच लेंगे अब कलो मैं भी आऊ किया अब रुख जाना चौप भाई सब हम लोग पहले देख लगूंगा हा तो यार तो मुझसे भी कम थोड़ी ना हो अब भाई सिंचे तो चुब बढ़ भाई हर बार बेज़ती मार देता यार कभी तो मेरी तारिफ कर लिया कर अच्छा ठीक यार अगली पार कर दूँगा फिलाल तो चलो यार पड़ाट से पर यार मैं तो सोच रह सबसे ज्यादा महेंगी महेंगी गाड़ी आती है यह काम करते लैंबर्गी नहीं खरी लेते अच्छा ठीक है वाई सिंचन पहले जाकर देख लेते तो चलो गाई यार आभी मैं और सिंचा जा रहें साइमन के शोरूम पर तब तक यार पड़ाट से इस वीडिए लाइक ए अब भाई सिंचन में ट्राइकर रहा है गाड़ी को भगाने के लिए यार तेरे वेसे वीडिए गाड़ी को कैसे चला रहा है तुछ आपको पता हो गया तुम्हें जाकर पुछ लो अरे हावाई मैं तो ऐसे बूड़ रहा था अरे बाई साइमन क्या हो गया तुरूम पर अरे साइमन क्या हो गया भाई रो मत तू अरे यार फ्रेंकली तुम जाओ यार मेरा थिमाख मत करा करो आरे पर बता ना भाई क्या हो गया औरे एक सेखिन भाई साइमन तेरे पास तो सबसे जादा महिँ घंगी तो पता यह सब यहार फ्रैंक्ली मैं क्या करू यार मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा यार अब तुम्हें बताओ मैं तो लूड़ गया कहा से लाओंगा इतने सारे पैसे अरे पर भाई साइमन तु कर भी क्या सकता था भाई साब लॉस सेंटर्स के गवर्मेंट ने कहा था कि भाई साब आज के दिन भाई वन डॉनर चैलेंज होने वाला है तो भाई तुझे देनी पड़ती भाई सारे के सारी गाडिया अरे यार साइमन अंकल आप यह आपका शोरूमी नहीं खोलते तो यार पढ़िया हो जाता अब हाई साइमन तुझे किस ने कहा था शोरूम ख चाहिए तो ले जाओ यार वैसे भी यार मेरी महंगी गाडिया तो चली गई अरे छोड़ना भाई मुझे नहीं चीए तेरी गाडिया तुरक भाई और रोना बनकर पहले तो यार फेंगी पे अभी आपने भाई सिंचन मुझे भी समझने आ रहे यार वाई सब साइमन तो ह जाता उसकी भी गाडिया चली जाए सारी की सारी नहीं तो यार सालाबाद में मेरी बेज़ती कर देगा अरे वहां भाई यहां से बस सीधा चले जाओ वहां पर तुम्हें सामने दिख जाएगा उसका शोरूम आचा ठीक है वहाई मैं जाता हूँ चलो बाई-बाई-बाई यहां पर भाई कौन सा शोरूम हो शकता है कि यह तो नहीं फ्रैंकली मिया अरे नहीं भाई सिंचन यह तो पार्किंग है यार कहा पर मिलेगा हमें वह शोरूम चायमन अंकल ले तो यहीं लोकेशन बताए थे रहा में अरे वहीं भाई सिंचन मुझे भी समझने आ रहे और तो शोरूम हो का सकता है तुरुप जा भाई आसे थोड़ा और आगे जाकर देखता हूं अब भाई पागया लेकिया अब है चोड़ो भाई लोसेंटोस के लोग चलो गाई जाकर देख लेते हैं एक सेकेंड और भाई वहाँ पर कितने महंगी महंगी घाड़ी आए तो नह मुझे तो गाईजर ऐसा लगता है कि भाई साब यह यह वह साइमन का दोस्त चलो भाई जाकर पूछी लेते हैं तुम साइमन के दोस्तों अरे हाँ बिलकुल अरे भाई मिल गया सिंचन हमें वह शोरूम चलो यार पढ़ा अच्छे गाड़ी खरीद लो और हाई सिंचन बत यह देखो रॉयल्स रॉयल्स यह देखो भाई मर्सर्डिस के जी वैगन और यह रॉयल्स रॉयल्स की एक से लग रहे मुझे अरे हाई यर मुझे भी ऐसा लगता यार अब यह तो मुझे रिपीट मत कर शान बेट थोड़ा अच्छा ठीके यार और यह देख भाई सिंचन मैरे चड़ी से मैच कर रही है मस्टैंग तो चलो यार इसी को खरीद लेते हैं भाई साइट से कितनी बढ़िया दिक रही है पर भाई सिंचन यह देख भाई साब यह तो भाई कोई रेसिंग कार लग रही मुझे अर यह इसका कलर देखो यार मेरे शट से मैच ही नहीं कर यह थोड़ा अलग टाइप का रेड कलर यह अब क्या भाई सिंचन तुम कलर से देख रहा है यह देख भाई वाइट कलर की बुगाटी यह कैसे भाई यार पैंगी मैं तो बोलता हुआ फोर सिटरी ले लो यार वाई सब उसके अंदर हमारा चौब भी बैट जाएगा और यार कभी कबार मेरी ममी पापा आएगे तो और वो भी बैट जाएंगे अरे हाँ भाई सिंचे तू तो सही बोल रहा है काम करते भाई कोई फोर सिटरी ले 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 अरे हाई यार ले लो ले लो कौनसे गाड़ी अच्छी लगी तुम्हें अरे भाई मुझे यह रॉ इस गाड़ी को अरे यार मत खरीदने दो मुझे क्या ही फरक पड़ता है मेरे पास तो यार बड़ी-बड़ी महंगी गाड़ियों का स्टॉक होता है अगर तुम्हें लेना है तो बोलो नहीं तो यार निकलो यहां से अब भाई अच्छा ठीक है मैं खरीद ले दो इसको अ दे गाड़ी अगर नहीं तो अब जा भाई मैं तो लेकर रहूंगा तो मैं पता भी है मैं अंडर वर्ट से हो अब भाई तो कहीं से भी हो मैंने डरता तुछसे और यार तुन्हें तरी गाड़ी मुझे नहीं दिना भाई वन डॉलर में पुलिस को कॉल करके बुला मुझे तो लगता है किसी मुझीबत में बसा होगा चलो यार जाकर उसकी मदद ही कर देता हूँ यहीं कहीं का रास्ता बताया था पर यह ट्रक वाला बीच में क्यों आ गया अब हो है तु क्या पागल है क्या अरे सार सौरी गल्ती से आ गया था मैंने देखा नहीं था देख यार जारा भाइस अब यह उन्बात कर रहा अरे कैसी मुझे यहाद आ गया यह कैसे नहीं कर रहे हो आज कई चलेंग लाए तो लॉस 에टास के गवर्मेंट तो कपका नौट कर सब्सक्राइब करना पड़ेगा मुझे लगए कोई पागल है और मुझे आकर मज़ा कर रहा है चलो अभी फड़ाइब दो और मेरा टाइम मत खराब करो अब यार आदे दिन से चुटी ले लेता हूँ और यार जाकर मैं भी चीज़े खरीदूगा अचा ठीक है भाई चल भाई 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 याद रखना है यह सब अचा ठीक है फ्रेंग भाई चोड मुझे सर्वर मत बुला अरे यार फैंग भी आप क्या खरीदना यार अरे इक मेनेट क्या हो गया वाई इंचेंट अरे यार पीछे देखो यह वह आंकल क्या कर रहे अवे हाई यार रुख्या भाई देखने दे आउता जाने के पैसे भी नहीं है अरे चलो अंकल मैं आपको छोड़ देता आपके घर तक पर यार फैंगी भी हमें तो यार चैलेंज कंप्लेट करना था नहीं यार अरे नई भाई सिंचन चलना यार इन अंकल को छोड़ देते पहले बाद में भाई चलेंगे भाई एक बड़ा सा घर खरीदने के लिए क्या हो गया बच्चे अरे अंकल यार हम दोनों तो भाई बहुत ज़ादा गरीब है आज भाई एक लॉस सेंटर्स के अंदर ऐसा चैलेंज निकला हुआ है जिसमें भाई साब हम ओन डाउलर से वाई कोई भी चीज़ खरीण सकते अरे बाकी दिन रहां तरह बाकी दिन तो यार उंकल हम लोग गरीब हो की तरह रहते अरे यार बच्चे यार कोई बात नहीं मैं तुम्हारी मदद करता हूँ आप कैसे मदद करोगे अरे तुम एक काम करो, तुम सबसे बहले मुझे अपने घर तक छोड़दो, बाद में देखो, मैं तुम एक surprise gift दूँगा, अरे कैसे surprise gift अंकल कई पैसे तो नहीं देने वाले आप मुझे अरे नई बच्चे ऐसी कोई चीज नहीं है तुम चलो तो सही पहले मेरे घर पे अचा ठीक या अंकल आप मुझे फटाट से आपके घर की location बता दो मैं चलता हूँ फटाट से अचा ठीके बताता हूँ मैं चलो तो गाईज चलो अभी फटाट से चलते हैं अंकल को उनके घर तक छोड़ने के लिए अचा ठीक है चलो भाई आखिर कर पहुंच ही गए और हाँ बच्चे यहां से बस थोड़ा ऊपर ले लो यही पर मैं रहता हूँ अरे यार फेंगी यह तो हम यहार बहुत दूर लेकर आगे यार छोड़ बाइस इंचन कोई बात नहीं यार हमारा तो काम यह बाइसा बुड़े लोगों की मदद करना अरे वा बच्चे यार तुम तो बहुत आच्छे हो अरे हां अंकल वैसे आप अबर यार फेंगी में वह अंकल कहा बहुत इंचन अबर लेटरली में वह घायव एक से बदल गया बाई यार आप्यार मैंने इसको चाट कर देखा यार अबे तुम खुदी चाट कर देख लो इसको अच्छा रुक जा बाई देखता हो और हाँ वाई सिंचार यह तो सच्ची में गोल्ड की बन गई यह कोई कलर रही तो गोल्ड ऑला मैटल है अब यार यह कैसे पॉसिबल है और यार फैंकी व्याइब मुझे लगता है यह पावर्स वह अंकल हमें देखकर चले गए यार पर भाई तुझे कैसे लगता यह अपन यह तो इंपॉसिबल है अब वही बहुत सारे पैसे आई जाएंगे मेरे पास अरे हाई यार फैंकी बे एक काम के लिए जाएंगे बीलकुल सही बोल रहा है ऐसके बात बहुत सारा फैसे इस बना आ चाले है यहां आपने बिल्कुल पर सही का चलो आपने घर जाकर बहुत सारी चीजों को गोल्ड में चेंज कर देते तब तक है सुम्झाव यार फटाट से इस वीडियो को लाइक एड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो तो चलो गाइस चल देवर आचे लैट्स को और राइट गाइस फाइनली मैं और सिंचन पहुंचने वाले हमारे घर पर और भाई साब गोल्ड बनाते ठीक है वाई सिंचर आज हमारे घर के अंदर भाई वैसे भी बहुत सारी चीज़े जिससे यार भाई साब हम लोग इस्तमाली नहीं करते हैं उससे भाई गोल्ड के अंदर चेंज करते थे वाई साब रुका नहीं जा रहा है यार मुझसे तो चलो भाई या और यह यह भी चीज़ों कर दूँगा तो डाइस कर दिया है कितना सारे वैं कितना सारे बिसकिट आ पर यार यहार हमारे पास बहुत सारे पैसे आ जाएंगे तो चलो गया आट से निकलते हैं सब्सक्राइब साथ काम करता मैं आप सभीकी ऐड़िविए फरेट घरी रहें पार चलों गाइस अभी मैं जा रहöं किसी जोल seria उप्पे तब तब गाइस तुम जा आउज के बसित नॉटे अई सदा आगे वीडिए के लिफयेंगे वीधिक जातुर